हाय एवरीवन, मैं हूं मीनाक्षी और स्वागत है आपका Cooking With Meenaxi में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं मूंग दाल और आटे से बने बहुत ही खस्ता और मसालेदार काजू वाले namakpare की रेसिपी। और साथ ही इसके लिए हम एक चटपटा सा मसाला भी बनाएंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और साथ ही चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीजिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। तो शुरू करते हैं काजू वाले namakpare की रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप मूंग दाल ली है, जिसे मैंने अच्छे से वॉश करके दो से तीन घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से भीग चुकी है। इसे इस तरह दबाएंगे तो ये टूट भी रही है। और अगर आप इसे एक घंटे के लिए थोड़े से गुनगुने पानी में भी भिगो कर रखेंगे तो ये एक घंटे में भी अच्छे से भीग जाएगी। इसे पीसने के लिए हम इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसी के साथ इसमें एक हरी मिर्ची ऐड करेंगे, साथ ही इसमें आधा इंच अदरक का टुकड़ा ऐड करेंगे, एक टेबल स्पून जीरा भी डालेंगे, दो से तीन चम्मच पानी भी ऐड कर लेंगे और इसी के साथ ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश हरी मेथी फ्लेवर के लिए। अब इन सभी चीज़ों को हमें पीस लेना है और इसे हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है, इसे हमें थोड़ा मोटा ही रखना है। देखिए इस तरह से ये थोड़ी सी दरदरी दिख रही ना दाल, इस तरह से ही रहेगी ये। तो मैंने यहाँ पर सारी दाल को निकाल लिया है। अब इसमें हम एक टेबल स्पून कलौंजी ऐड करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन को हमें इस तरह से हाथों से रब करके इसमें मिलाना है, जिससे इसका फ्लेवर और भी उभर कर आता है। एक पिंच हल्दी ऐड करेंगे, एक टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे और यहाँ पर मैंने लिया है एक चौथाई कप तेल, यानी कि चार से पाँच टेबल स्पून। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो कप गेहूं का आटा। आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन गेहूं का आटा एक हेल्दी ऑप्शन है। अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, यानी कि मिला लेना है। देखिए इस तरह से हमें इसे हाथों से अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है। साथ ही इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते हुए इसका एक हमें टाइट सा डो तैयार कर लेना है, यानी कि ज़्यादा हमें लूज़ आटा नहीं रखना है, थोड़ा टाइट ही रहेगा मठरी बनाने के लिए। देखिए इस तरह से आटे को यहाँ पर पाँच मिनट के लिए हम रेस्ट करने देते हैं और साथ ही हम यहाँ पर एक ऑयल बना लेते हैं, जिसे हमें इसकी परतों में लगाना होगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच ऑयल लिया है और इसमें एक चम्मच अरारोट मिलाया है। आप चाहें तो तेल की जगह घी का यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा ऑयल भी रेडी हो गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसकी हम चार लोइयाँ बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर हमें आटे से बनी सारी लोइयों को इस तरह से सेट कर लेना है और अब हम इसे बेल लेंगे। इनको हमें रोटियों से बड़ा बनाना है। जितने चकले का आकार दिख रहा है ना आपको, इससे भी थोड़ा सा बड़ा ही जाएगा ये, और लेकिन रोटी से थोड़ा सा इसे मोटा रखना है। देखिए इस तरह से। और इसी तरह से हमें सारी लोइयों को बेल लेना है। देखिए इस तरह से मैंने चारों लोइयाँ बेल कर तैयार कर ली हैं। और अब चलेंगे इसकी नेक्स्ट प्रोसेस में। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक रोटी लेनी है। इसके ऊपर जो हमने ऑयल रेडी किया है उसे अच्छे से हाथों से इस तरह से हमें फैला लेना है। इसके बाद इसके ऊपर हम दूसरी रोटी को रखेंगे इस तरह से।
इसके ऊपर भी हमें इस तरह से ये ऑयल लगा लेना है और हाथों से अच्छे से फैला लेना है। और इसी तरह से हमें इसे एक के ऊपर एक चारों रोटियाँ लगाकर तैयार कर लेनी है। ये देखिए इस तरह से। और एक बार इन्हें फिर से बेल लेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाएँ। रोटी को एक क्लीन सरफेस पर रख लेंगे और इसे काजू शेप में कट करने के लिए आप किसी भी बॉटल का ढक्कन अच्छे से वॉश करके ले लें। और इस तरह से इन्हें हाथों से प्रेस करते हुए काजू शेप में कट करते जाएँ। और इसी तरह से हम इन्हें एक एक करके कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे काजू पारे कट करके तैयार कर लिए हैं। और हमारा ये जो बचा हुआ आटा है, इसे आप चाहें तो दोबारा से काजू शेप के पारे बना सकते हैं या फिर इसे आप किसी और शेप में भी बना सकते हैं। मैंने इसे एक दूसरे शेप में कट किया है और इसके भी हम namakpare बना लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, इसे मैंने हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में कट करके इसके भी इस तरह से छोटे छोटे पीसेस बना लिए हैं और ये namakpare भी खाने में उतने ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए अब हम काजू वाले namakpare फ्राई कर लेते हैं। इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने गैस की फ्लेम को लो मीडियम पर रखा है। इन्हें हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करेंगे। हाई फ्लेम पर इन्हें फ्राई करने से ये खस्ता नहीं बनेंगे और ये अंदर से भी कच्चे रह जाएँगे। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं और इनकी परतें अपने आप ही खुलती जा रही हैं। इन्हें हमें इसी तरह से हिलाते हुए फ्राई करना है जिससे ये चारों तरफ से अच्छे से सीख जाएँ। तो आप देख सकते हैं namakpare अच्छे से सीख चुके हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारे काजू namakpare कितने खस्ता और अलग-अलग परत वाले दिख रहे हैं। इसी के साथ हम सेकंड बैच भी फ्राई करने के लिए डाल देते हैं और इसी के साथ जो हमें इसमें मिलाने के लिए मसाला बनाना है ना, हम वो भी तैयार कर लेते हैं। मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक टेबल स्पून भुना जीरा पाउडर, आधा टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, दो टेबल स्पून ड्राई पुदीना ऐड करेंगे, एक टेबल स्पून चाट मसाला ऐड करेंगे, साथ ही इसमें आधा टेबल स्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर मैंने बाकी के namakpare को भी फ्राई करके निकाल लिया है। namakpare अभी एकदम गर्म है तो इन पर हम ये मसाला मिला लेंगे। namakpare भी अभी एकदम गर्म है तो ये मसाला भी इनके ऊपर अच्छे से चिपक जाएगा। और आप इन्हें बनाकर स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। gehukeaate और मूंग दाल से बने हुए हमारे namakpare एक बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है। और अब जो बचे हुए आटे से हमने namakpare बनाए थे उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। तो बनकर तैयार है हमारे परत वाले मसालेदार काजू namakpare. तो फ्रेंड्स, आपने काजू वाले namakpare तो बहुत खाए होंगे, लेकिन इस बार ये काजू वाले namakpare की नई रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। साथ ही चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीजिए जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियोज़ आप तक पहुंचते रहें। और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा जिससे मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।